हरियो, संस्कृत कक्षा में आप लोगों का स्वागत है आज हम आठवी कक्षा के एक पाठ विद्या सर्वस्य भूशनम को समझाने जा रहे हैं विद्या के महत्यों को दर्शाय गया है इस पाठ में विद्या को सभी का आभूशन बताया गया है विद्या से विहीन मनुष्य उसी प्रकार होते हैं जिस प्रकार सुगंध हीन पुश्प होता है तो आईए सबसे पहला शलोक समझते हैं नक्षत्र भूशनम चंद्रो नारी नाम भूशनम पते प्रिथेव्या भूशनम राजा विद्या सर्वस्य भूशनम नक्षत्र भूशनम चंद्रो नक्षत्रों का आभूशन चंद्रमा होता है नारीयों का आभूशन पती होता है राजा समस्त प्रिथ्वी का आभूशन होता है लेकिन विद्या सभी का आभूशन होता है विद्या सर्वस्य आभूशनम अतह विद्या रूपी आभूशन हम लोगों के पास अवश्य होना चाहिए दूसरा श्लोख है अपूर्वः कोपिकोशोयम विद्यते तव भारती वह कोश सभी खजानों से कोश मतलब होता है खजाना वह खजाना सभी खजानों से बड़ा होता है जिसमें विद्या रूपी धन होता है अर्था विद्या रूपी खजाना सभी खजानों से स्रिष्ट है विद्या रूपी धन सभी धन से स्रिष्ट होती है क्योंकि व्ययतो वृद्धिम आयाती क्योंकि इसे जितना खर्च किया जाए इसमें वृद्धी ही होती है क्षयम आयाती संचयात और इसे जितना जमा किया जाए इसे संग्रह किया जाए तो इसमें हानी ही होती है यह घटा ही जाता है अन्यश लोक पर आते हैं रूप यवन संपन्ना विशाल कुल संभवा हमारे पास रूप है यवन है रूप और यवन से संपन्न होने के साथ साथ हम हम विशाल कुल से भी रिष्टा रखते हैं विशाल कुल में हमारा जन्म होता है फिर भी विद्या से विहीन होने पर हम उसी तरह के हैं, जिस तरह सुगंद से रहित होने पर एक फूल होता है, इस श्लोक का अर्थ है बच्चों, रूप यौवन से संपन होने पर भी, विशाल कुल में जन्म होने पर भी, अच्छे कुल में जन्म लेने पर भी, यदि हमारे उसी तरह के हैं, जैसे एक सुगंद रहित फूल होता है। सुगंद रहित फूल को जिस तरह न तो इश्वर के लिए रखा जाता है और नहीं कोई उसे पसंद करता है। उसी तरह विद्या से विहीन मनुश्य किसी काम के नहीं होते उनकी कहीं प्रतिष्ठा नहीं होती है, अगला श्लोक है, इसमें भी विद्यारुपी धन की महत्तो को दर्शाया गया है, न चोर्य हार्यम न चराज्य हार्यम न तो विद्यारुपी धन को चोर चुरा सकता है और न तो कोई राजा इसे हर सकता है विद्यारुपी धन को राजा युद्ध में छीन भी नहीं सकता ना भ्रात्रिभाज्यम ना चभारकारी ना तो भाईयों के बीच विद्यारुपी धन का बटवारा होता है और ना यह बोज के समान धोने लायक होता है व्यकृते वर्धते एव नित्यम इसे जितना व्यकिया जाए इसे जितना खर्श किया जाए इसमें नित्य वृध्धी ही होती है इसी लिए विद्याधनम सर्वधन प्रधानम अतर विद्याधन सभी धन में प्रधान होता है अन्य स्लोक है मातेव रक्षती विद्या हमारी रक्षा माता के समान करती है पितेव हिते नियुकते पिता के समान ही यह हमारे हर शुब काम में हमारा साथ देती है और पत्नी के समान ठकान मिटा कर यह हमारे मन को हलका करती है यह धन दौलत को बढ़ाती है तथा सभी दिशाओं में हमारे यश को भी फैलाती है विद्यारूपी धन कल्प विक्ष के समान होती है जो हमारी सारी एक्षाओं को पुर्ण करती है विद्या हमारा उपकार किस प्रकार से नहीं करती यह हर तरह से हमारे काम आती है अंतिम श्लोख है स्पाट का बच्चो पुस्तक अस्था तुया विद्या परहस्त गतम धनम पुस्तक में स्थित विद्या और दूसरों के हाथ में गया हुआ हमारा ही धन गर्य काले समुध्पने समय पढ़ने पर न सविद्या न तद्धरम समय पढ़ने पर न तो वह पुस्तक की विद्या काम आती है और न दूसरों के हाथ में गया हुआ हमारा अपना ही धन इस श्लोकार्थ इस प्रकार समझो बच्चो जिस प्रकार पुस्तक में स्थित विद्या को जब तक हम ग्रहन न कर लें जब तक आत्मसाथ न कर लें यह हमारे किसी काम में नहीं आता और अपना ही धन्यदी हम किसी कोधार में दिये हुए हैं जब तक वो हमें वापस नहीं कर देता तो परिस्थिती पढ़ने पर जरुरत पढ़ने पर न तो वापुस्तक की विद्या काम आती है और न वा दूसरों के हाथ में गया हुआ धन हमारे काम में आता है इस प्रकार इन सारे इस लोकों के द्वारा ये असपश्ट हो जाता है कि विद्या सर्वस्य भूशनम विद्या सबका भूशन होता है सबको विभोशित करने वाला सबको सजाने वाला गहना होता है और ये हमारे लिए अती महत्वपोर्ण होता है परिक्षा में इन सारे इस लोगों के अर्थाएंगे बच्चों इन्हें अच्छी तरह से कंठस्त कर लें धन्यवाद